Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Time & Work के प्रश्नों की। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों ये, और इसमें जो मैं क्वेश्चन कराऊंगा पुरुष, महिला और वच्चे वाले प्रश्न कराऊंगा, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, यदि 10 पुरुष या 20 महिला या 40 बच्चे एक कार्य 7 महीनों में कर सकते हैं तो 5 पुरुष, 5 महिला तथा 5 बच्चे एक साथ उस कार्य का आधा कार्य कितने समय में कर सकते हैं? देखिए दोस्तों, जब 10 पुरुष कार्य करते हैं तब भी काम कितने दिनों में होता है? 7 महीनों में होता है, ठीक है। 20 महिला करती है तब भी कार्य कितने में होता है? 7 महीने में। और 40 बच्चे करते हैं तब भी कार्य कब होता है? 7 महीनों में हो पाता है, ठीक है दोस्तों। देखिए यहां पर मैं लिख लेता हूं, 10 मेल कार्य करते हैं तब भी कार्य कब होता है दोस्तों? तब भी कार्य 7 महीनों में होता है। 20 महिला करती है, 20 वुमेन ले लेते हैं तब भी कार्य 7 महीनों में होता है। और आपके 40 चाइल्ड, बच्चे को क्या लिख लेते हैं? चाइल्ड, 40 बच्चे कार्य करते हैं तब भी कार्य कब होता है? 7 महीनों में होता है, ठीक है। अब इनको आप क्या करना है, रेशियो में कर लीजिए। देखिए दोस्तों, 0 0 0 कट जाएगा, कट गया, कोई बात नहीं। यहाँ पर कितना बचा? एक मैन बराबर 2 वुमेन बराबर 4 चाइल्ड, यही तो बचा। अब देखिए आपको मैन का रेशियो निकालना है, ठीक है, वुमेन का रेशियो निकालना है और चाइल्ड का रेशियो आपको निकालना है। तो कैसे निकालते हैं दोस्तों? अनुपात आपको निकालना है। अनुपात वाला जब वीडियो मैंने बताया था तो बताया था कैसे निकालते हैं। जैसे आपको मैन का निकालना है, ठीक है, मैन का निकालना है तो मैन वाले को छिपा लीजिए, ये आपने मैन वाला छिपा लिया, ये दो बचे तो इन दोनों का क्या करेंगे हम मल्टीप्लाई, 4 दुने का 8, तो 8 इसके नीचे लिखेंगे। जिसका आपको निकालना है उसको छिपा लीजिए, उससे मल्टीप्लाई नहीं करना। अब आपको वुमेन का निकालना है तो क्या करेंगे, वुमेन वाले से मल्टीप्लाई नहीं करना है। 4 एकम 4, जिसका निकालना है उससे नहीं करना, ये बस ध्यान रखिए। 4 एकम 4, तो वुमेन का कितना आ गया 4। अब चाइल्ड का निकालना है तो चाइल्ड वाले से मल्टीप्लाई नहीं करना, इन दोनों का करना है। 2 एकम 2, ये इनका रेशियो निकल के आ गया। अब ये कट के छोटा हो सकता है तो काट के छोटा कर लीजिए, ये कट के छोटा हो सकता है, 2 एकम 2, 2 दूने का 4, 2 चौके 8, तो 2 से सभी संख्याएं कट रही थी तो हमने काट के छोटा कर लिया। मैन का रेशियो आ गया 4, वुमेन का आ गया 2, चाइल्ड का कितना आ गया 1 आ गया। बस इस क्वेश्चन में आप कुछ भी नहीं बचा दोस्तों, बहुत आराम से कर सकते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, 10 आदमी कितने दिनों में कर रहे थे? 7 महीनों में। 20 महिला कितने में कर रही थी? 7 महीनों में। और 40 बच्चे कितने में कर रहे थे? 7 महीनों में। तो इन तीनों में से आप कोई सा भी ले लीजिए, मैं ले लेता हूं 10 आदमी, ठीक है। 10 मैन कितने दिनों में दोस्तों कर रहे थे काम को? 10 मैन आपको काम को कर रहे थे दोस्तों कितने में? 7 महीनों में, यही तो था, ठीक है दोस्तों। 10 मैन आपके 7 महीनों में कर रहे थे काम को, बटे में क्या पूछा गया है? पांच पुरुष, पांच पुरुष का मतलब क्या है दोस्तों? पांच मेल प्लस कितना? पांच महिला, पांच वुमेन प्लस पांच बच्चे, पांच चाइल्ड, एक साथ उस कार्य का आधा कार्य कितने समय में कर सकते हैं, ये पूछा गया। अब इस क्वेश्चन में कुछ भी है करने के लिए, बड़ी आसानी से कर सकते हैं। ये दस है, ठीक है, यहाँ पे एम है, तो यहाँ पर मेल का रेशियो कितना निकल के आया है दोस्तों? चार। तो दस का मल्टीप्लाई मेल से हो जाएगा, चार से हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा? चालीस। तो ये चालीस मल्टीप्लाई सात हो जाएगा, तो हम यहाँ पर चालीस मल्टीप्लाई सात लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं? दस है, एम का रेशियो आपको पता है चार है, तो दस का मल्टीप्लाई चार से तो चालीस गुने सात। क्लियर दोस्तों? बटे में क्या आएगा? पाँच है और यहाँ पर क्या है? एम, मतलब मेल का रेशियो चार है, तो पाँच चौके कितना हो जाएगा दोस्तों? ये बीस हो जाएगा। पाँच वुमेन का रेशियो कितना है? दो, तो दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, पाँच का कितना हो जाएगा? दस। यहाँ पर क्या है? चाइल्ड का रेशियो एक है, तो पाँच का मल्टीप्लाई एक से हो जाएगा तो पाँच। सबको जोड़ लीजिए, कितना हो जाएगा? बीस, दस, तीस, पाँच, पैंतीस हो जाएगा। हो गया कि नहीं हो गया? इसे कटा लीजिए, ये कट जाएगा सात पंजे पैंतीस, पानू अट्ठे चालीस। ठीक है दोस्तों, आठ महीनों में ये पूरा काम निकल के आया है, आठ महीनों में। लेकिन आपसे आधा कार्य पूछा गया था, आधा कार्य पूछा गया था, ये तो पूरा काम निकल के आया है आठ महीनों में। आपसे पूछा था आधा, जब पूरा आठ महीनों में हो रहा है तो आधा कितने में होगा दोस्तों? चार महीनों में होगा कि नहीं होगा? क्लियर दोस्तों बात? जब पूरा काम आपका आठ महीनों में हो रहा है तो आधा काम आपका चार महीने में होगा, तो चार महीने पहला ऑप्शन इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा। अभी आपको ये क्वेश्चन समझने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा, ऐसा लग रहा होगा कि बहुत बड़ा करके बताया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। कंसेप्ट एक बार जब समझ में आ जाता है तो फिर क्वेश्चन बड़ा नहीं लगता। अगर चाहते आप तो दस मैन की जगह बीस वुमेन लेकर भी करते तब भी आंसर यही आएगा, अगर चालीस बच्चे लेकर करोगे तब भी आंसर आपका यही आएगा। क्लियर दोस्तों? अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, यदि एक आदमी अथवा दो औरतें अथवा तीन लड़के किसी कार्य को पूरा करने में अट्ठासी दिन लेते हैं तो एक आदमी, एक औरत तथा एक लड़का मिलकर उस कार्य को कितने समय में पूरा करेंगे? क्वेश्चन बिल्कुल पहले के क्वेश्चन की तरह है। अब देखिए इस क्वेश्चन को करने में आपको कितना समय लगेगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या कह रहा है, एक मैन, एक आदमी कार्य करता है, ठीक है दोस्तों, तब भी अट्ठासी दिन लगते हैं। दो औरतें, दो वुमेन कार्य करती हैं तब भी अट्ठासी दिन लगते हैं। अगर तीन, तीन बच्चे, तीन चाइल्ड काम करते हैं तब भी अट्ठासी दिन लगते हैं। क्लियर है? इनका रेशियो निकाल लीजिए दोस्तों। रेशियो आपको एम का निकालना है, मेल का, वुमेन का निकालना है, चाइल्ड का। मैंने क्या बताया, जिसका निकालना है उससे मल्टीप्लाई मत कीजिए। मेल का निकालना है तो मेल वाले से मल्टीप्लाई मत करिए, मेल वाले को छिपा लीजिए। ऐसे दो तिहाई कितना हो जाएगा, छः, तो मेल का रेशियो आ गया छः। क्लियर है। वुमेन का निकालना है, अब वुमेन वाले से मल्टीप्लाई मत कीजिए, वुमेन वाले को आप छिपा लेंगे तो क्या बचेगा, एक ये बचेगा और एक ये बचेगा, तो तीन एकम तीन हो जाएगा। चाइल्ड का निकालना है तो चाइल्ड वाले से मल्टीप्लाई मत करिए, दो एकम दो हो जाएगा। ये इनका दोस्तों रेशियो निकल के आ गया। क्लियर है, कोई डाउट नहीं होगा। कट के छोटा हो सकता है, नहीं कट सकता सेम संख्या से, क्योंकि दो से तीन नहीं कटेगा, तो सेम संख्या से नहीं कट रहा, कोई बात नहीं, यहीं पर छोड़ देते हैं। अब देखिए, जब एक आदमी काम करता तब भी अट्ठासी दिन लगते हैं, दो औरतें काम करती हैं तब भी अट्ठासी दिन, तीन लड़के काम करते हैं तब भी अट्ठासी दिन। तो तीनों में से कोई सा भी ले लीजिए आप, चाहे मेल चाहे वुमेन चाहे चाइल्ड, कोई भी ले लीजिए। हम यहाँ पर ले लेते हैं मेल, ठीक है। एक मेल कितने दिन में करता है काम को, अट्ठासी दिनों में करता है। आपने अट्ठासी ले लिया, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। बटे में क्या आएगा, जो पूछा गया, एक आदमी पूछा गया है ना, एक आदमी मतलब एक मैन प्लस एक औरत मतलब एक वुमेन प्लस एक लड़का मतलब एक चाइल्ड, यही तो पूछा गया है। बस आ गया आपका आंसर। मेल का रेशियो कितना है, छः, तो एक का मल्टीप्लाई छः से करेंगे तो छः ही हो जाएगा। मल्टीप्लाई में कितना है, अट्ठासी है। बटे में दोस्तों क्या आ जाएगा, एक का मल्टीप्लाई मेल के रेशियो से करेंगे, मेल का रेशियो कितना, छः, तो छः एकम कितना आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर छः हो जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे छः। एक का मल्टीप्लाई कितने से करेंगे, वुमेन का रेशियो तीन है तो एक का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन ही हो जाएगा। और एक का मल्टीप्लाई कितने से, चाइल्ड का रेशियो दो है तो यहाँ पर सी की जगह दो रखेंगे तो एक का मल्टीप्लाई दो से करेंगे तो दो ही तो हो जाएगा। सभी को जोड़ लेना है क्योंकि प्लस का साइन है। छः और तीन नौ, दो कितना, ग्यारह हो गया। अब इसको ग्यारह से कटा लीजिए, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, छः अट्ठे अड़तालीस। तो कितना समय लगेगा दोस्तों, पहले काम हो रहा था अट्ठासी दिन में, अब कितने दिन में होगा, अड़तालीस दिन में होगा। ये आ गया आपका सही आंसर, अड़तालीस दिन। क्लियर दोस्तों, इस क्वेश्चन को आप और जल्दी कर सकते हो, कब, जब आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी तब आप इसे बहुत जल्दी क्वेश्चन को कर सकते हो। अगर आप यहाँ पर एक मैन की जगह दो वुमेन मानकर भी करेंगे तब भी आंसर आपका यही आना है। करके देख लेना आप, मैं करके बताऊंगा तो वीडियो और लंबा हो जाएगा, ठीक है, आप करके देखना, आंसर यही आएगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, चार आदमी तथा छह औरतें मिलकर किसी कार्य को आठ दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि तीन आदमी तथा सात औरतें मिलकर इसे दस दिन में पूरा कर सकते हैं। बीस औरतें मिलकर इसे कितने समय में पूरा करेंगी? देखिए इस बार क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि चार आदमी और छह औरतें मिलकर करती हैं आठ दिन में, दोनों मिलकर कर रही हैं काम कितने दिन में, आठ दिन में। कौन कौन, चार मेल प्लस छः औरतें मतलब छः वुमेन मिलकर कर रही है काम को, मिला के लिए प्लस कर दिया। जब मिलकर की बात आती है तो प्लस कर देते हैं। दोनों मिलकर कार्य को करते हैं कितने दिन में? आठ दिन में करते हैं। क्लियर है? फिर क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि तीन आदमी और सात औरतें मिलकर, कितने आदमी? तीन आदमी मतलब तीन मेल प्लस, मिलकर की बात है तो मिला देंगे, जोड़ देंगे, और सात औरतें मतलब सात वुमेन कितने दिन में करती है काम को मिलकर? ये करते हैं दोस्तों सात दिन, दस दिन में। यहाँ पर मिस्टेक हो गया, ये दस दिन में करते हैं दोस्तों, ठीक है। तीन आदमी और सात औरतें मिलकर काम को दस दिन में करते हैं। यहाँ तक दोस्तों कोई डाउट नहीं होना चाहिए, यहाँ तक सब कुछ क्लियर होगा। अब इसे कटा के छोटा कर लीजिए, ये दो से कटेगा दोस्तों पांच बार में, ये दो से कटेगा चार बार में। क्लियर है? चार चौके कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा सोलह मैन प्लस चार छः चौबीस वुमेन। यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। बराबर पाँच का मल्टीप्लाई कर दो तीन से, पाँच तिहाई पंद्रह मेल हो जाएगा प्लस पाँच सत्ते पैंतीस वुमेन हो जाएगा। सब कुछ क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब देखिए ये सोलह मैन है, ये पंद्रह मैन है, ये पंद्रह मैन इधर आएगा बराबर के इस पार तो माइनस का हो जाएगा, तो सोलह मैन में से पंद्रह मैन कट जाएगा, तो कितना बचेगा दोस्तों आपके पास? एक मैन ही तो बचेगा। तो मैं यहाँ पर इधर लिख देता हूँ, कितना बचेगा दोस्तों आपके पास? एक मैन बचेगा, बराबर है। क्लियर दोस्तों? पंद्रह मैन इधर आएगा तो सोलह एम में से माइनस हो जाएगा तो एक एम बचेगा, एक मेल बचेगा। और दो सौ चार, ये चालीस, ये चौबीस वुमेन जब इधर आएगा बराबर के तो माइनस का हो जाएगा, इधर प्लस का है, इधर आके माइनस का हो जाएगा, तो पैंतीस वुमेन में से चौबीस वुमेन कट जाएगा, तो कितना बचेगा दोस्तों आपके पास? ग्यारह वुमेन बचेगा। बात क्लियर है दोस्तों? जब ये पंद्रह मैन इधर आएगा तो सोलह में से कट जाएगा, एक मैन बचेगा, दो यहाँ पर क्या है चौबीस वुमेन, चौबीस वुमेन जब इधर आएगा तो पैंतीस वुमेन में से कट जाएगा, ग्यारह वुमेन बचेगा। यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब इनका रेशियो निकाल लो, एम का रेशियो निकालेंगे, एम बट्टे क्या हो जाएगा, ये वुमेन हो जाएगा, ठीक है। तो क्या होता है दोस्तों, जब आप दो का रेशियो निकालते हैं तो जो दूसरी वाली का संख्या होती है वो पहले की हो जाती है, ठीक है। जैसे एम का कितना हो जाएगा रेशियो, ग्यारह बटे में क्या हो जाएगा एक, ठीक है दोस्तों। जब तीन का रेशियो निकालते हैं तो पिछले क्वेश्चन में मैंने बता दिया है कैसे निकालते हैं, एक संख्या को छुपा के दो का मल्टीप्लाई करते हैं। जब तीन संख्याओं का निकालते हैं तब, लेकिन जब दो का निकालना हो तो क्या करते हैं दोस्तों, पहली वाली संख्या के साथ दूसरी का रेशियो होता है और दूसरी वाली संख्या के साथ पहली का। जैसे पहली संख्या m है तो इसका रेशियो कितना हो जाएगा ग्यारह, दूसरी संख्या w है तो इसका रेशियो क्या हो जाएगा एक। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? यहां तक तो कुछ भी क्लियर होना चाहिए, कुछ भी डाउट नहीं होना चाहिए यहां तक आपके लिए। अब समझते हैं आगे क्या कह रहा था क्वेश्चन में। क्वेश्चन में कह रहा है कि बीस औरतें मिलकर इसे कितने समय में पूरा करेंगी, ये कह रहा है। क्लियर दोस्तों? तो आप बड़ी ही आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, चाहे इस वाले पार्ट को ले लीजिए चाहे इस वाले पार्ट को, दोनों बराबर है, आंसर एक ही आना है। तो हम क्या करेंगे, इस वाले पार्ट को ले लेते हैं, ठीक है। अब इस वाले पार्ट से हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ ले लेते हैं तीन मेल प्लस सेवन वुमेन। ठीक है दोस्तों, कितने दिन में कर रहे थे ये काम को? दस दिन में कर रहे हैं। तीन आदमी और सात औरतें दस दिन में कर रही हैं काम को, तो हमने ये ले लिया। यहाँ तो कोई डाउट नहीं होगा। बट्टे में क्या लेना है, बीस औरतें मिलकर इसे कितने समय में पूरा करेंगे? कितनी औरतें? बीस वुमेन, यही तो कह रहा है, बस इसी को तो सॉल्व कर लेना है। अब मैन का रेशियो कितना है दोस्तों? मैन का रेशियो कितना है? मैन का रेशियो है ग्यारह, तो तीन का मल्टीप्लाई ग्यारह से करेंगे तैंतीस नहीं हो जाएगा, तैंतीस हो गया। प्लस का कितना है? सात है, सात आएगा क्योंकि वुमेन का रेशियो कितना है? वुमेन का रेशियो एक है, तो सात का मल्टीप्लाई एक से करेंगे तो सात ही तो रहेगा। क्लियर दोस्तों बात, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखिए मल्टीप्लाई में कितना है? दस, बटे में कितना है दोस्तों? बटे में आपका बीस है, वुमेन है, तो वुमेन का रेशियो एक है तो बीस का मल्टीप्लाई एक से करेंगे तो ये तो बीस ही रहना है। क्लियर है। अब इसे सॉल्व कर लीजिए, तैंतीस और सात कितना हो जाएगा? चालीस, मल्टीप्लाई में दस बटे में कितना? बीस। क्लियर है। बीस से काट दो चालीस को, दो बार कटेगा, दो का मल्टीप्लाई कर दो दस से कितना हो जाएगा? बीस हो जाएगा। तो कितने दिन में करेंगे दोस्तों काम को? बीस दिन। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बीस दिन। डी क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, एक एक बात अच्छे तरीके से बताऊंगा ताकि आप कभी नहीं भूलें। एक बार आपकी समझ में जब कंसेप्ट आ जाएगा तो कैसा भी क्वेश्चन आपको Time & Work का मिल जाए आप उसे सॉल्व कर देंगे। क्लियर दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, यदि दो आदमी और तीन लड़के मिलकर, यहाँ पर क्या हो रहा है, दो आदमी और तीन लड़के मिल रहे हैं, ठीक है, कौन कौन? दो आदमी मतलब दो मैन प्लस तीन चाइल्ड मिलकर काम को कितने समय में कर रहे हैं? कितने समय में कर रहे हैं? आठ दिन में कर रहे हैं। यहाँ तो कोई डाउट नहीं होगा, बराबर। बाद में क्या करेगा, तीन आदमी और दो लड़के मिलकर, कितने आदमी? तीन आदमी मतलब तीन मैन और कितने लड़के? दो चाइल्ड मिलकर काम को कितने समय में कर रहे हैं? ये कर रहे हैं दोस्तों सात दिन में। अब ये कटेगा नहीं तो कोई बात नहीं, ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठीक है। आठ का मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों, आठ दूनी सोलह, ये हो जाएगा आपका सोलह मैन प्लस आठ तिहाई चौबीस चाइल्ड हो जाएगा। क्लियर है, बराबर। सात तिहाई इक्कीस, ठीक है दोस्तों, सात तिहाई इक्कीस मेल हो जाएगा और सात दूनी चौदह चाइल्ड हो जाएगा। सब कुछ क्लियर है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर सोलह मैन, यहाँ पर इक्कीस मैन, जब इक्कीस मैन इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा और माइनस के इक्कीस एम में से हम सोलह मैन काट देंगे तो कितना बचेगा, माइनस का पाँच मेल बचेगा, बराबर। अब देखिए ये चौबीस चाइल्ड है, ये चौबीस चाइल्ड इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो चौबीस में से आप चौदह को काट देंगे तो कितना बचेगा, माइनस का दस चाइल्ड बचेगा। तो माइनस से माइनस कट जाएगा क्योंकि बराबर में है। क्लियर है, इसे काट देंगे पाँच एकम पाँच, पाँच दूने का दस। क्लियर है, तो क्या आ गया दोस्तों यहाँ पर, जब इसे कह लेंगे तो एक मेल हो गया, तो मैन का रेशियो निकालना है और चाइल्ड का निकालना है आपको, ठीक है। मेल के साथ एक है और सी के साथ क्या है, दो। तो मैंने आपको क्या बताया पिछले क्वेश्चन में, अगर मेल के साथ एक है तो एक रेशियो नहीं होगा, दूसरे वाले के जो साथ है वो होगा। तो मेल का रेशियो कितना हो जाएगा, दो, ठीक है, और चाइल्ड का क्या हो जाएगा एक। ये आपका रेशियो निकल के आ गया। बस इसे आप सॉल्व कर लीजिए, आ गया आपका आंसर। इस वाले को ले लीजिए चाहे इस वाले को ले लीजिए, कोई सा भी रख के सॉल्व करेंगे आंसर सेम आना है, तो इस वाले को रख लीजिए आप। थ्री मेल, ठीक है दोस्तों, थ्री मेल है आपका, तो थ्री मेल प्लस दो चाइल्ड है। कितने समय में हो रहा है काम? सात दिन में हो रहा है। और पूछा क्या गया है आपसे, पूछा गया है पांच आदमी और चार लड़के मिलकर उस कार्य को कितने दिन में करेंगे। कौन कौन? पांच आदमी मतलब पांच मैन प्लस चार बच्चे मिलकर कितने समय में करेंगे, ये पूछा गया। तो कर लीजिए दोस्तों, अब इसमें क्वेश्चन में कुछ भी तो नहीं बचा, इसे आप बड़ी ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए तीन का मल्टीप्लाई एम से करेंगे, एम का रेशियो कितना है दो, तो तीन दूनी कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर, ये हो जाएगा छः। क्लियर है। प्लस दो का मल्टीप्लाई सी कितना है, सी का रेशियो एक, तो दो एकम कितना हो जाएगा दोस्तों, दो हो जाएगा। ये भी बात क्लियर है आपकी। ठीक है दोस्तों, ये कितना हो गया दो। और कितने समय में हो रहा है काम, सात दिन में हो रहा है, सात रख लीजिए। बटे में कितना आ जाएगा, पाँच का मल्टीप्लाई एम के रेशियो से करेंगे, एम का रेशियो दो, पाँच दूने का कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। क्लियर दोस्तों। प्लस यहाँ पर क्या है दोस्तों, चार, चार का मल्टीप्लाई कितने से करेंगे, सी के रेशियो से एक है, चार एकम चार, छः और दो को जोड़ेंगे आप आठ हो जाएगा, मल्टीप्लाई में सात हो जाएगा, दस और चार को जोड़ेंगे चौदह हो जाएगा, सात से काट दो सात दूने का चौदह, दो से काट दो कितनी बार, चार बार, तो कितना आ गया दोस्तों आपका आंसर, चार आ गया। कितने दिन में करेंगे, चार दिन में करेंगे, पांच आदमी और चार लड़के मिलकर कितने दिन में, चार दिन में करेंगे। ये इस क्वेश्चन का सही आंसर हो गया। तो पहला ऑप्शन आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? उम्मीद करता हूं एक एक स्टेप आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। क्लियर है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो पुरुष और सात महिलाएं एक साथ मिलकर एक काम को चौदह दिनों में पूरा कर सकते हैं, जबकि तीन पुरुष और आठ महिलाएं एक साथ मिलकर उसी काम को ग्यारह दिनों में पूरा कर सकते हैं। आठ पुरुष और छह महिलाएं मिलकर एक काम को जो वर्तमान काम का तिगुना है कितने दिनों में पूरा होगा? ये क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या कहा गया, जो वर्तमान काम का तिगुना है कितने दिनों में पूरा होगा। देखिए दोस्तों सिंपल तरीका है जो शुरू से करते हुए है, दो पुरुष और सात महिलाएं मिलकर करना है काम को चौदह दिन में। कौन कौन? दो पुरुष मतलब दो मेल और सात वुमेन। कितने दिन में करना है दोस्तों? ये करना है काम को चौदह दिन में, कोई बात नहीं, बराबर। फिर क्या कह रहा है, तीन आदमी और आठ महिलाएं, तीन मेल और आठ वुमेन, कितने दिन में करना है दोस्तों मिलकर काम को? ये करना है ग्यारह दिनों में। ये काम को दोस्तों ग्यारह दिनों में कर पा रहे हैं, कोई बात नहीं। अब इसी को हमें सॉल्व करना है। चौदह से काटेंगे, चौदह का मल्टीप्लाई दो में होगा, चौदह दूनी हो जाएगा अट्ठाईस, मेल हो जाएगा, प्लस चौदह सत्ते अट्ठानवे हो जाएगा वुमेन, ठीक है, बराबर ग्यारह तेईस तैंतीस मेल हो जाएगा, प्लस ग्यारह अट्ठे अट्ठासी वुमेन हो जाएगा। यहाँ तो कोई डाउट नहीं दोस्तों, जैसे पहले करते आ रहे हैं बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है। अब देखिए ये 33 मेल जब इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो माइनस के 33 में से 28 कटेगा, कितना बचेगा, माइनस का 5 मेल बचेगा। क्लियर है, बराबर। अब देखिए 98 है, ये इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो माइनस के 98 में से प्लस का 88 कटेगा तो कितना बचेगा, माइनस का 10 वुमेन बचेगा, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, इसे काटेंगे पाँच एकम पाँच, इसे काटेंगे पाँच दूने का दस, तो मैन बट्टे वुमेन, एम का कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, और वुमेन का कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। यहाँ तक तो कुछ भी अलग नहीं है, जैसे करते हुए आ रहा है बिल्कुल वैसा ही है। मेल का रेशियो भी आ गया, वुमेन का रेशियो भी आ गया। अब क्या पूछ रहा है काम में, आठ पुरुष और छह महिला मिलकर एक काम को जो वर्तमान काम का तिगुना है कितने दिनों में पूरा होगा, ये कह रहा है। तो ये वाला ले लो, चाहे ये वाला मान करके कर लो, कोई सा भी ले लो, दोनों में से दोनों बराबर है, आंसर सेम आना है। हम इस वाले को ले लेते हैं, ठीक है, तीन मैन प्लस आठ वुमेन, क्लियर है। कितने दिन में कर रहे हैं काम को, ग्यारह दिन में कर रहे हैं, यहां तक कोई डाउट नहीं होगा। ये हमारा वर्तमान काम, ये हमारा वर्तमान काम है, यहां तक इसको ग्यारह दिन में पूरा किया जा रहा है। लेकिन वर्तमान काम का तिगुना कह रहा है यहां पर, कितने दिनों में पूरा होगा, तिगुना। तो वर्तमान काम है ये पूरा यहां तक, इसका तिगुने के लिए क्या करेंगे, तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, बस। अब इसको सॉल्व कर लेना है, आंसर आ जाएगा। क्लियर है, कौन कौन कर रहा है काम को, आठ पुरुष मतलब आठ मेल प्लस छह महिलाएं मतलब छह वुमेन, यही तो करना है काम को, बस इसी को तो दोस्तों सॉल्व कर लेना है। थोड़ा सा नीचे बढ़ जाते हैं दोस्तों, ठीक है, स्पेस नहीं है, नीचे आ जाते हैं। अब देखिए मैन का रेशियो कितना है, दो, तो तीन का मल्टीप्लाई दो से कर दो, कितना आ जाएगा दोस्तों, तीन का मल्टीप्लाई दो से करेंगे दोनों का आ जाएगा छः योग। क्लियर है। आठ का मल्टीप्लाई एक से करेंगे क्योंकि वुमेन का रेशियो एक है, आठ एकम कितना आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा आठ, इसका सॉल्यूशन आ गया आठ। क्लियर दोस्तों, छः और आठ को जोड़ दो, चौदह हो जाएगा क्योंकि प्लस का साइन है। मल्टीप्लाई में कितना आ जाएगा ग्यारह, मल्टीप्लाई में कितना आ जाएगा तीन, कोई डाउट नहीं। बटे में आठ का मल्टीप्लाई मैन के रेशियो से करेंगे, मैन का रेशियो दो, आठ दूने का सोलह आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। कितना हो जाएगा इनका योग, हम मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ सोलह क्योंकि एक साथ जोड़ दूंगा। वुमेन का एक है तो छः एक कम छः हो जाएगा, इनका छः, तो सोलह छः कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा बाईस। इसलिए मैंने नहीं लिखा था एक साथ जोड़ने के लिए, ठीक है। इसका दोनों का योग कितना आ गया, आठ का मल्टीप्लाई दो से क्या सोलह, छः कम छः, दोनों को जोड़ा बाईस, ग्यारह से कट जाएगा बाईस कितनी बार में, दो बार में कट गया। दो से कट जाएगा चौदह कितनी बार में, सात बार में, सात का मल्टीप्लाई हो जाएगा तीन से, कितना हो जाएगा इक्कीस। तो कितना समय लगेगा, 21 दिन का समय लगेगा। जो तिगुना काम है दोस्तों वो आपका 21 दिन में पूरा हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? Time & Work का कितना भी कंफ्यूजन वाला सवाल दे दे आप उसे सॉल्व कर देंगे। ठीक है दोस्तों, Time & Work में पुरुष महिला बच्चे वाले जो क्वेश्चन होते हैं, मुझे नहीं लगता आज के बाद ये क्वेश्चन आपको कठिन लगेंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।